हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल FANTASY TADKA में। तो गाइस, इस वीडियो में हम बात करेंगे द डिसाइडर मैच की, यानी वनडे मुकाबला खेला जाएगा इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज़ के बीच में, जो खेला जाएगा थर्ड ओडीआई एक अगस्त को, यानी कल शाम सात बजे। और ब्रायन लारा स्टेडियम त्रिनिदाद में ये मैच होगा। तो प्लीज़ आपने वीडियो को पूरा ध्यान से देखना है। अगर आप चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में आपने बेल आइकन प्रेस करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोनों टीम्स की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन से। लेकिन उससे पहले आपको मैं बताना चाहूँगा इस वीडियो में हम आपके लिए क्या-क्या कवर करने वाले हैं। हम आपके लिए कवर करेंगे यहाँ पे डिटेल में सारी चीज़ें, जैसे पिच रिपोर्ट होगी, टेलीग्राम चैनल आपने ज्वाइन करना है, हेड टू हेड रिकॉर्ड्स हो गए, ऑल प्लेयर स्टैट्स वगैरह हो गए, हर एक प्लेयर्स का स्टैट्स आपको दिखाऊंगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, वो तीन खिलाड़ी बताऊंगा जो आपको इस मैच में ग्रैंड लीग विन करवाने वाले, ठीक है। और वो कौन से तीन खिलाड़ी रहेंगे सब कुछ जानने के लिए प्लीज़ आपने वीडियो को ध्यान से पूरा देखना है। और गाइस बात करें टेलीग्राम की, तो टेलीग्राम पे आप जुड़ जाइए, क्योंकि यहाँ पे आपको फाइनल टीम मिलेगा और काफ़ी अच्छी हमारी टीम्स जा रही हैं। बाकी आप टेलीग्राम पे आपको देख, देख सकते हो, ठीक है। FANTASY TADKA आपने सर्च करना है, सर्च करिए या फिर डायरेक्ट आप जुड़ सकते हो। तो गाइस ये मैच खेला जाएगा ब्रायन लारा स्टेडियम में और काफ़ी अच्छा ये मैदान अगर आप देखोगे यहाँ पे जो अभी तक न्यू वेन्यू है, ठीक है। और यहाँ पे कोई भी ओडीआई मैचेस वगैरह नहीं हुआ है और यहाँ पे टोटल जो मैच हुए हैं अभी तक कोई खेला नहीं है, इसलिए कुछ ज़्यादा ज़्यादा डेटा वगैरह इस मैच का इस मैदान पे हमें मिला नहीं। एक सौ चौवालीस मैच खेले गए हैं दोनों टीम्स के आपस में, जिसमें चौंसठ मैच यहाँ पे वेस्ट इंडीज़ ने विन करे हैं और इकहत्तर मैच इंडिया की टीम ने विन करे हैं। और इंडिया की टीम फेवरेट रहेगी इस मैच में। और ये जो चौंसठ मैच विन करे हैं ना वेस्ट इंडीज़ ने, ये बहुत पहले के मैच हैं जब ब्रायन लारा जैसे खिलाड़ी खेलते थे, वीव रिचर्ड्स थे और बहुत सारे थे, ठीक है। बात करें पॉसिबल प्लेइंग इलेवन की, तो आपने देखा लास्ट मैच में इंडिया की टीम में बड़े बड़े चेंजेस हुए, जैसे रोहित शर्मा को रेस्ट दिया गया, विराट कोहली ने खुद में रेस्ट लिया, मतलब बहुत सारे बड़े बड़े खिलाड़ी बाहर बैठे और अक्षर पटेल को मौका मिला, संजू सैमसन को मौका मिला। लेकिन इस मैच में हार्दिक पांड्या से हटा के रोहित शर्मा को कैप्टनसी दी जाएगी और रोहित शर्मा खुद कैप्टनसी करेगा, प्लस ओपन करेगा गिल के साथ, क्योंकि इंडिया की टीम को भी पता है ये डिसाइडर मैच है, तो यहाँ पे सीरीज लॉस्ट नहीं करना चाहेंगे, तो अपने मजबूत प्लेइंग इलेवन के साथ यहाँ पे इंडिया की टीम खेलने वाले, जिसमें ओपन करेगा रोहित शर्मा, साथ में आएगा शुभम गिल, उसके बाद यहाँ पे विराट कोहली, नंबर चार पे सूर्य कुमार यादव को एक आध मौका और मिल सकता है, बाकी ईशान किशन है, हार्दिक पांड्या, जडेजा है, शार्दुल ठाकुर है, कुलदीप यादव है, उमरान मलिक और मुकेश कुमार है। तो चेंजेस क्या होंगे? चेंजेस यहाँ पे अक्षर पटेल बाहर होगा और साथ में अपना दूसरा एक खिलाड़ी था संजू सैमसन, ये बाहर होगा। इन दोनों की जगह विराट कोहली और रोहित शर्मा अंदर आ जाएंगे। तो क्या स्टैट्स की बात करें तो इनकी तरफ से सो गाइस यहाँ पे स्टैट्स की बात करें तो रोहित शर्मा की बात करें तो इन्होंने काफ़ी बढ़िया खेला है अगेंस्ट वेस्ट इंडीज़। और स्टैट्स अगर आप इनके देखोगे टोटल ओडीआई में काफ़ी तगड़े रन है, 48 का एवरेज है। और हेड टू हेड में अगर आप देखोगे 1613 रन बना चुका है, सत्तावन का एवरेज है। तो इनको वेस्ट इंडीज़ की टीम काफ़ी पसंद है, राइट हैंडेड बैट्समैन है और ओपनिंग करेगा गिल के साथ। वेन्यू पे खेला नहीं है, लास्ट के तीन मैच चार पांच मैच देखोगे तो इक्यावन, एक सौ एक, तेरह, तीस और बारह नोट आउट की उन्होंने पारियाँ खेली हैं और बारह रन की पारी लास्ट मैच में खेली, नंबर सात में बैट करने आया था। बाकी इसके साथ ओपन में आएगा गिल, जिन्होंने अभी तक छब्बीस मैच में तेरह सौ बानवे स्कोर करा, अच्छा खिलाड़ी है, पाँच में दो सौ सोलह छियालीस रन बना चुके हैं अगेंस्ट वेस्ट इंडीज़ और वेन्यू पे ये भी नहीं खेला। बाकी विराट कोहली की बात करें नंबर थ्री पे आएगा, जिनका अगर आप वनडे स्टैट्स देखो काफ़ी बढ़िया है, हेड टू हेड में तरतालीस में बाईस सौ इकसठ रन है, छियासठ का एवरेज है और ये बंदा कल परफॉर्म करेगा, कंफर्म परफॉर्म करने वाला है विराट कोहली। रोहित शर्मा की जोड़ी बनाऊंगा मैं, बैट फर्स्ट आए या फिर चेस फर्स्ट आए तो मैं दोनों की जोड़ी बनाने वाला हूँ। टारगेट एक सौ अस्सी, दो सौ, ढाई सौ या फिर इंडिया अगर दो सौ अस्सी से प्लस बनाएगी, विकेट कैसा भी हो, स्टेडियम बदल गया तो यहाँ पे भरपूर रन बनने वाले हैं। तो ये गलत फहमी मत रहना, एक लो स्कोर यहाँ पे मैच होने वाला है, ठीक है। विराट कोहली की बात करें छियासठ का एवरेज है, बाईस सौ इकसठ रन है, तरतालीस मैच इन्होंने खेले हैं, वेन्यू पे खेला नहीं है। लास्ट के कुछ मैचेस की बात करें चौरंजा, इकतीस, चार, छत्तीस रन की पारियां इनकी रही हैं। सूर्य कुमार यादव का काफ़ी बुरा हाल, आठ मैच में एक सौ सत्तर रन ही बनाए हैं, कुछ खास प्लेयर नहीं है वनडे क्रिकेट में, लेकिन टी ट्वेंटी का बादशाह है, तो यहाँ पे बढ़िया हो सकता है कल परफॉर्म कर जाए। बाकी नंबर पाँच पे आएगा यहाँ पे ईशान किशन, जिन्होंने लास्ट के दो मैच में दो बार फिफ्टी करा है, बावन पचवंजा रन की पारी खेली, उससे पहले फ्लॉप रहा है। और अगर बात करें हेड टू हेड की तो तीन मैच में एक सौ पैंतीस run total against West Indies बना चुका है। बाकी ये उनका ऊपर वाला स्टैट्स आप देख लीजिएगा वनडे में। बाकी हार्दिक पांड्या की बात करें आठ में बयासी रन, आठ विकेटें टोटल निकाल चुका है, राइट हैंडेड बैट्समैन और राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी करता है। बाकी लास्ट के कुछ मैचेस की बात करें तो कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, बैटिंग से तो फ्लॉप ही है। बाकी बॉलिंग से इनको लगभग देखा जाए तो तीन विकेट, एक एक कुछ खास विकेटें भी नहीं मिली हैं, ठीक है। लेकिन इंपॉर्टेंट रहेगा बैट फर्स्ट में, बॉल फर्स्ट में आप ड्रॉप कर सकते हो। और बात करें यहाँ पे जडेजा की, जो कि काफ़ी अच्छा स्पिनर है, तो इनको तो हम निकाल ही नहीं सकते, इनका काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहता है हमेशा से ही, और कल भी ये लड़का आपको चालीस पचास पॉइंट बड़े आराम से देने वाला है। हेड टू हेड में इकतीस मैच में दो सौ इक्यानवे स्कोर है, चौवालीस विकेटें टोटल निकाल चुका है, वेन्यू पे खेला नहीं है। शार्दुल ने नौ में पंद्रह विकेटें निकाली हैं, शार्दुल ठाकुर विकेट टेकर गेंदबाज है और यहाँ पे परफॉर्म करने के चांस इनके फिर से अच्छे खासे रहेंगे। बाकी कुलदीप यादव की बात करें, सत्रह मैच में इकतीस विकेटें head to head against West Indies निकाल चुका है। कुलदीप यादव, शार्दुल ठाकुर, ये दोनों इंपॉर्टेंट रहेंगे, दोनों को आपने जरूर अपने टीम में रखना, चाहे ग्रैंडली खेलो स्मॉली खेलो। और लास्ट के कुछ मैचेस की बात करें तो बढ़िया कुलदीप यादव का परफॉर्मेंस रहा है। उमरान मलिक दो मैच खेले, विकेट मिला नहीं है और इनका भी कुछ खास अभी परफॉर्मेंस चल नहीं रहा। बाकी मुकेश कुमार की बात करें, ये खिलाड़ी आप सबके लिए इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि हो सकता है बॉल फर्स्ट में ये आपके लिए इंपॉर्टेंट ज़्यादा रहे, ठीक है। और हार्दिक पांड्या हार्दिक पांड्या की जगह मैं इनको अपनी टीम में ट्राई कर सकता हूँ क्योंकि हार्दिक पांड्या दस ओवर नहीं डालेगा। हाँ, बैटिंग आने के चांस रहेंगे, बॉलिंग कंफर्म करेगा, ये कंफर्म है, लेकिन चार पाँच ओवर करता है, उससे ज़्यादा ओवर नहीं कर पाता है। दस ओवर शायद हार्दिक पांड्या ना करे।
अब दो चार ओवर में भी विकेटें ले ले, बात अलग है। और बात करें यहाँ पे बेंच प्लेयर की तो ऋतुराज गायकवाड़, संजू सैमसन, अक्षर चहल और जयदेव उनादकट बाहर रहेंगे। हो सकता है ऋतुराज गायकवाड़ को मौका मिले, लेकिन मुझे चांस कम लग रहे हैं। बाकी ये सब इनके बेंच प्लेयर्स के स्टैट्स हैं। हार्दिक पांड्या, मुकेश कुमार, शार्दुल ठाकुर स्टार्टिंग में डालेंगे। डेथ में शार्दुल ठाकुर उमरान मलिक डालने वाले हैं मुकेश कुमार के साथ, और जडेजा डेथ में नहीं आएगा, ये गलती से मैंने लिख दिया यहाँ पे। तो गाइस बात करें वेस्ट इंडीज टीम की, तो वेस्ट इंडीज की तरफ से ब्रैडन किंग ओपन करेगा, साथ में आएगा केएल मेरिस, उसके बाद आएगा यहाँ पे अलाइक आएगा, फिर शे होप आएगा, सिमरन हेटमेयर है, केटी कार्टी है, उसके बाद यहाँ पे रोमारियो शेफर्ड है, अल्जारी जोसेफ है, गुदाकेश मोटी है, बाकी अना करे है और जेडन सिल्स है। तो मुझे लगता है यही पॉसिबल Playing 11 यहाँ पे होने वाली है, ठीक है। बाकी जो भी होगा आपको मैं बता दूंगा, जो भी चेंजेस होगा हम बाद में डिस्कस कर लेंगे अपनी team में। तो गाइस इनके स्टैट्स की बात करें तो ब्रैडन किंग ओपन करेगा, जिन्होंने टोटल वनडे में तो कुछ खास खेला नहीं है, लेकिन हेड टू हेड में आठ मैच में एक सौ तिहत्तर रन है, इक्कीस का एवरेज है। वेन्यू पे दोनों नहीं खेले। लास्ट के कुछ मैचेस का परफॉर्मेंस अगर आप ब्रैडन किंग का देखोगे तो ठीक ठाक रहा है, ज़्यादा हम बेहतर भी नहीं बोल सकते। और जो ये हंड्रेड रन की आप पारी देख रहे हो ना, ये वर्ल्ड कप क्वालिफायर में लड़के ने खेली थी। और बात करें मेयर्स की, जो इसके साथ लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, राइट आर्म मीडियम गेंदबाज है। और अगर आप इनका परफॉर्मेंस देखोगे पांच मैच में अगेंस्ट इंडिया इन्होंने एक सौ बावन रन बनाया, विकेटें दो निकाली हैं। तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा बैट फर्स्ट में, तो अच्छा खासा परफॉर्म कर सकता हो सकता है चालीस पचास पॉइंट आपको दे दे बड़े आराम से। लास्ट के कुछ मैचेस की बात करें, विकेट इनको दो ही मिला है, लेकिन बैटिंग से छत्तीस रन, दो रन, अठारह पाँच रन की इनकी पारियाँ रही हैं। वेन्यू पे ये भी नहीं खेला, वेन्यू पे तो कोई भी नहीं खेला क्योंकि नया स्टेडियम है और नया मैदान है, तो यहाँ पे काफ़ी भरपूर हिटिंग होने वाली है। दो मैच में अट्ठाईस रन बनाए, एवरेज चौदह का है। यहाँ पे अलाइक अथनानेस अच्छा खासा प्लेयर ये भी होने वाला है, ठीक है। शे होप की बात करें, रीढ़ की हड्डी है भाई, वेस्ट इंडीज टीम का सबसे परफेक्ट प्लेयर है। और कहीं ना कहीं अगर आप इनका परफॉर्मेंस देखो, पच्चीस मैच खेले हैं, पच्चीस में नौ सौ नब्बे रन है और उनंजा का एवरेज है। वेन्यू पे ये नहीं खेला। लास्ट के कुछ मैचेस की बात करें तो forty three, sixty three, sixty three not out बंदे की पारियाँ हैं, काफ़ी अच्छा क्वालिटी प्लेयर है और कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट फिर से रहने वाला, और आप वाइस कैप्टन तक इनको कंसर्न कर सकते हो। उसके बाद आएगा सिमरन हेटमेयर, जो कि लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन। अगर आप इनका परफॉर्मेंस देखोगे कुछ खास अभी रिसेंट फॉर्म इनका बिल्कुल भी बेकार है, और लेकिन हो सकता है परफॉर्म करे क्योंकि हेड टू हेड में अगर आप इनका परफॉर्मेंस देखोगे तो चौदह मैच में पाँच सौ बीस रन है, चालीस का एवरेज है। और आपको बता दूं ये डिसाइडर मैच है, तो सिमरन हेटमेयर परफॉर्म कर सकता है, लेकिन चेज में या फिर बैट फर्स्ट में इनको ट्राई करना और कोशिश करना बैट फर्स्ट में ही ट्राई करना, क्योंकि चेज में तो क्या पता उतना फैंटेसी पॉइंट हमें ना दे पाए, ठीक है। बाकी कैटी कार्टी की बात करें, दो मैच में तिरवंजा रन की इनकी दो मतलब रन बनाए इन्होंने, कुछ खास प्लेयर नहीं है लेकिन फिर भी बैटिंग ऑर्डर ठीक ठाक इनका होने वाला है। लास्ट के कुछ मैचेस की बात करें तो उनका बढ़िया परफॉर्मेंस है। देखो अभी इंटरनेशनल भी उतना तजर्बा नहीं है, लेकिन जो उन्होंने क्वालिफायर खेले तो उसमें काफ़ी बढ़िया खेला, अड़तालीस नोट आउट लास्ट मैच में लड़के ने करे और सतासी रन की पारी, उससे पहले उनतीस बीस बत्तीस रन की पारियाँ इनकी रही हैं, तो ये लड़का भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है।
उसके बाद आया आएगा यहाँ पे रोमारी शेफर्ड, जिनका अगर आप परफॉर्मेंस देखोगे चार मैच में पांच विकेटें अगेंस्ट इंडिया ले चुका है। Right handed batsman, right arm fast medium, कभी कभी हिटिंग करता है, बहुत तगड़ी हिटिंग करता है। अगर आप इनका परफॉर्मेंस देखोगे विकेटें लेता है लेकिन गुच्छों में विकेटें नहीं मिल पाती हैं, तीन तीन एक विकेटें इनको मिली हैं और ठीक ठाक प्लेयर ये आप सबके लिए होने वाला है, ठीक है। उसके बाद अलजारी जोसेफ, जिन्होंने तेरह मैच में बाईस विकेटें निकाली है, पाँच की इकोनॉमी है, अच्छा खिलाड़ी है, इंडिया के खिलाफ इनका भी काफ़ी बढ़िया रिकॉर्ड रहा है। और अगर आप इनके लास्ट के पांच मैच देखोगे तो एक ही मैच में विकेटलेस रहा है, ऑलमोस्ट सब मैच में इन्होंने विकेटें निकाली हैं। उसके बाद आएगा यहाँ पे गुडाकेश मोटी, जिनकी बात करें इन्होंने बढ़िया खेला, लास्ट के सारे मैचेस में लड़के को विकेट मिली है, तो ये बंदा विकेट टेकर है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज है, तीन में सात विकेटें अगेंस्ट इंडिया ले चुका है, बाकी दो में दो विकेटें यहाँ पे याना खरे को मिली जो कि राइट आर्म गेंदबाज है यहाँ पे, ठीक है। ठीक ठाक इनका परफॉर्मेंस रहा है। बाकी यहाँ पे सेल्स वगैरह कुछ खास इनका परफॉर्मेंस नहीं है, इसलिए ज़्यादा इनकी बात नहीं करेंगे। बाकी सब इनके बेंच पे रहने वाले हैं, ठीक है, रोवमैन पॉवेल वगैरह ये सब इनके बेंच पे रहेंगे। स्टार्टिंग के ऊपर मेयर्स डालेगा, अलजारी जोसेफ डालेगा। डेथ की बात करें तो और मारी शेफर्ड, अलजारी जोसेफ यहाँ पे डालने वाले हैं, ठीक है। तो गाइज यहाँ पे टॉप थ्री ग्रैंड लीग कैप्टन की बात करें तो पहला गिल है, बड़ा खिलाड़ी है तो परफॉर्म करने के चांस अच्छे खासे रहेंगे। ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो चुपचाप सी कर दीजिएगा गिल को। दूसरा मेयर्स रहेगा, मेयर्स को दुनिया लेगी लेकिन सीवीसी लोग नहीं बनाएंगे, तो अपने ग्रैंड लीग में मेयर्स को कैप्टन करना है, ठीक है। तीसरा रहेगा शार्दुल ठाकुर। ये तीन खिलाड़ी ऐसे हैं जो आपको ग्रैंड लीग विन करवाएंगे, कंफर्म परफॉर्म करेंगे कल वाले मैच में, और तीनों को मैं टीम में जरूर लेने वाला हूँ। बाकी जडेजा है, विराट कोहली, हार्दिक पांड्या, ये सब भी इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो इनका भी बोलबाला रहने वाला है। और कहीं ना कहीं अगर बात करें रोहित शर्मा की तो रोहित शर्मा भी once again captain vice captain के लिए अच्छा ऑप्शन रहेगा। तो गाइस टीम दिखाने से पहले आपको मैं बता दूं, टेलीग्राम आप जुड़ जाइएगा, टेलीग्राम पे आपको सारी अपडेट न्यूज़ वगैरह मिलने वाली है। और मैं इस टीम में भी चेंजेस कर सकता हूँ, सीवीसी मेरे चेंज नहीं होंगे, आप टीम ध्यान से देख लीजिए। कैप्टन मेरा शे होप है, वाइस कैप्टन मेरा ईशान किशन है, ठीक है। सॉरी गाइस यहाँ पे कैप्टन मेरा विराट कोहली, वाइस कैप्टन रोहित शर्मा, गिल मेरी टीम में है, हार्दिक पांड्या, जडेजा है, मेयर्स है, शेफर्ड है, शार्दुल ठाकुर है और कुलदीप यादव है। और ये टीम क्या सोच के बनाई है, अगर इंडिया की टीम पहले बैटिंग करती है, अगर इंडिया की टीम ने पहले बैटिंग करी तो ये टीम आपके लिए परफेक्ट रहेगी और कहीं ना कहीं इस टीम के परफॉर्म करने के चांस अच्छे खासे रहने वाले हैं। ध्यान से सुन लीजिए, मेरी टीम में शे होप है, ईशान किशन है, रोहित शर्मा वाइस कैप्टन है, कैप्टन विराट कोहली है। देखो रोहित शर्मा विराट कोहली दोनों में से कोई एक प्लेयर हंड्रेड कर सकता है। देखो हंड्रेड करना बहुत बड़ी बात है वेस्ट इंडीज़ में, क्योंकि आपने देखा लास्ट के दो मैचेस में कुछ खास स्कोर बना नहीं है। लेकिन इस मैच में मुझे काफ़ी उम्मीद है कि विराट कोहली या फिर रोहित शर्मा में से कोई एक खिलाड़ी बड़ी पारी खेलेगा, तो इसलिए मैंने दोनों को सीबीसी बनाया है। हाँ, हो सकता है कि अगर पहले बॉलिंग करे इंडिया टीम तो मैं जडेजा को कैप्टन कर सकता हूँ, तो ये बात भी अपने दिमाग में रखिएगा। फिलहाल के लिए मेरी टीम में शे होप है, ईशान किशन है, शुभम गिल है और विराट कोहली है, रोहित शर्मा है, अलजा अपना जडेजा है, हार्दिक पांड्या, मेयर्स है, शेफर्ड है, कुलदीप है, बाकी शार्दुल ठाकुर है।
अगर कोई भी चेंजेस करना होगा आपको मैं टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो टेलीग्राम पे अपना जुड़ जाना। उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए गाइज आपको यहाँ पे सर्च करना है टेलीग्राम पे फैंटेसी वालिया 11, ये सर्च करोगे आपको हमारा टेलीग्राम चैनल दिख जाएगा, या फिर वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, लिंक, लिंक पे भी आप जुड़ के जो है क्लिक करके जुड़ सकते हो, ठीक है। लिंक पे ऊपर नीचे जाना, जैसे आप टाइटल पे क्लिक करोगे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, लिंक पे क्लिक करके आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। तो गाइस आपको मैं एक चीज़ और बता दूं, अगर इंडिया की टीम ने पहले बॉलिंग करी तो जडेजा को मैं कैप्टन करूंगा, वाइस कैप्टन फिर मैं हार्दिक पांड्या या फिर विराट कोहली या फिर रोहित शर्मा में से किसी एक को, हो सकता है मैं गिल को भी वाइस कैप्टन कर दूं, ठीक है। और ये चेंजेस मैं करने वाला हूँ, ये सब चेंजेस आपको टेलीग्राम पे ही देखने को मिलेंगे, तो टेलीग्राम पे आप जुड़ जाइएगा। और जो ये team आप देख रहे हो अभी बनी हुई, ये team अगर इंडिया की team ने पहले बैटिंग करी, ध्यान दीजिए पहले बैटिंग करी तब काम कर, तब काम करेगी, क्योंकि मुझे लग रहा है विराट कोहली, हार्दिक, विराट कोहली और रोहित शर्मा में से कोई एक बड़ी पारी खेलेगा, ऐसा मैं कंफर्म हूँ, काफ़ी तक मैं श्योर हूँ, ये मेरा जस्ट प्रेडिक्शन है, ठीक है। और बड़ी पारी खेलेगा तो सिंपल सी बात है, अस्सी नब्बे पॉइंट सौ पॉइंट से ज़्यादा हमें फैंटेसी पॉइंट दोनों में से कोई एक देने वाला है, तो ऐसा मेरा प्रेडिक्शन है खुद का। इंडिया की team वन साइड ये मैच विन करेगी। इंडिया की team क्यों विन करेगी? क्योंकि विराट कोहली, रोहित शर्मा अपनी मेन पोजीशन पे वन डाउन पे ओपनिंग में खेलने वाले हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, धन्यवाद और ध्यान रखिए अपना, ऐसे ही फैंटेसी में कमाइए।